प्रिया प्रकाश वारिया के मानिक्या मलराया गाने ने उन्हें रातो रात स्टार बना दिया है लेगे नविस पर विवाद भी शुरू हो गया है हैदरबाद के कुछ युवाओं ने इस गाने को मुसल्मान विरोधी बताते हुए इसके खिलाफ F.I.R. दर्ज करा दी है हाला कि F.I.R. के बाद फिल्म के डिरेक्टर उमर लूलू की सफाई आई है उमर लूलू ने कहा है कि ये गाना इसलामिक विरोधी नहीं है बल्कि ये मुहम्मत साहब की तारीफ करता है उमर लूलू ने कहा इस गाने को देश विदेश में खुब पसंद किया जा रहा है है अलांके कुछ मुस्लिमों ने इसका विरोध भी किया है उन्हें लगता है कि ये गाना मुहम्मत साहब और उनकी पतनी के बारे में है और इससे इसलाम का अपमान हो रहा है लेकिन ऐसा मानने वाले लोग केवल मुठी भर है मुझे लगता है कि अब ये गाना जाद से जादा लोगों के पास पहुच रहा है आपको बता दे कि मनक्या मलराय अपोवी का मतलब मोहतियों का फूल है जो बेश किमती होता है ये गाना धार्मिक आयोजनों में गाया जाता है ये कि पैगंबर मुहमद और उनकी पतनी खजीदा की प्रेम कहानी के बारे में है यही वज़े है कि इस गाने को पैगंबर मुहमद का अपमान बताया जा रहा है